बिहार के supaul में गुस्साए सैकड़ों बाढ़ पीड़ितों ने मरौना प्रखंड सह अंचल कार्यालय परिसर में बीडीओ को बंधक बनाकर जमकर हंगामा भी किया। जी हां, इसके साथ ही बाढ़ पीड़ितों ने अंचल कार्यालय में हंगामा करते हुए तोड़फोड़ और पुलिस के साथ धक्का मुक्की भी की। बाढ़ पीड़ितों ने आरोप लगाया कि पास के अन्य पंचायत को पूर्णतः बाढ़ प्रभावित घोषित किया गया है, लेकिन कदमाहा पंचायत के लोगों को वंचित करने के लिए कदमाहा को आंशिक रूप से बाढ़ प्रभावित बताया गया है।
सर, कदमाहा पंचायत में बाढ़ से प्रभावित है, सभी वार्ड कदमाहा पंचायत की बाढ़ से प्रभावित है और बाढ़ से सभी घर में पानी गया है, सब लोग रोड पर आ गए हैं, लेकिन अभी तक कोई पदाधिकारी हम लोग को देखने के लिए नहीं गए हैं और वहाँ पर एसी का हवा लगा रहे हैं और ऑफिसर से कहते हैं कि पानी नहीं गई है। तो सर, ललमनिया पंचायत में पानी घुसा और कदमाहा पंचायत छोड़ करके डायरेक्ट चले गए बरारा पंचायत और डायरेक्ट चले गए थे और हम लोग चार दिन तक राशन पानी नहीं खाए, भूखे रह गए और कोई देखने वाले नहीं रहे और सभी आदमी घर बैठे अपना एसी में हवा लगा रहे हैं।
डिमांड क्या है? मांग क्या कर रहे हैं? मांग क्या कर रहे हैं?
हम लोग की सरकार की सुविधा हम लोग तक पहुंचाया जाए और सरकार की सुविधा हम लोग को मिले, सभी हमारी पंचायत वासियों को ये सुविधा मिलना चाहिए।
बता दें कि हंगामे की पहले सूचना के बाद अंचल कार्यालय के अलावा प्रखंड कार्यालय परिसर के प्राय दफ्तर को बंद कर अधिकारी से लेकर अधिकांश कर्मी भी गायब हो गए थे, जबकि कुछ कर्मी अंचल कार्यालय के बरामदे पर बैठकर आक्रोशित लोगों की हरकतों को देख रहे थे।
तोड़ दिया है ना? अभी क्या कर रहे हैं आप? अभी ऑफिस लगा रहे हैं क्या? ताला बंद कर रहा है, देख देख रहे हैं ये लोग ताला बंद करवा रहा है। और घूस लेता है इसलिए ताला बंद करवाता है। तोड़ फोड़ क्यों किया गया है? पूछिए कहाँ तोड़ फोड़ किया है?
देखिए किस तरह हंगामे को लेकर कई बार अधिकारियों से मोबाइल पर बात करने का हवाला देकर बीडीओ भीड़ से निकलने का प्रयास करती रही, लेकिन महिलाओं की भीड़ इतनी ज्यादा थी कि इन्हें खिसकने तक का मौका नहीं दे रही थी। हालांकि काफी देर के प्रयास के बाद एक बार प्रखंड कार्यालय के बरामदे पर बीडीओ अधिकारी से मोबाइल पर बात करने के लिए पहुंच गईं। इसके तुरंत बाद महिलाओं के द्वारा फिर उन्हें घेर लिया गया और कार्यालय परिसर में निर्मित चबूतरे तक लाया गया, जहां पेड़ के नीचे तकरीबन एक घंटे तक लोगों ने बीडीओ को बंधक बनाए रखा। इस दौरान बीडीओ के द्वारा लोगों को काफी देर तक संबंधित आश्वासन देने के साथ शांत करने का प्रयास भी किया गया। बीडीओ गुस्साए लोगों को समझाती रही कि सभी बाढ़ पीड़ितों को मुआवजा मिलेगा और सूची तैयार की जा रही है। इसके बावजूद लोग मानने को तैयार नहीं हो रहे थे।
इस प्रखंड में तेरह पंचायत की सूची बन गई है, सबों की सूची बन गई है, सबों को मिलेगा मुआवजा, समझे ना। इसलिए कोई हतोत्साह नहीं होइए।
सभी लोग डी एस एल आर को प्रखंड कार्यालय परिसर में बुलाने की मांग पर अड़े हुए थे। हालांकि निर्मली एस डी एम नीरज नारायण पांडे भी पुलिस जवान और कांस्टेबल के साथ पहुंचे।
कदमा मरवा पर जो प्रखंड के कदमा पंचायत के लोग यहाँ पे एकत्र हुए थे अपनी मांग को लेके। इन लोगों का मांग था कि इसको पूर्ण घोषित किया जाए। बी डी ओ के द्वारा भी ये आश्वासन दिया गया, मैंने आया तो मैंने भी इनको ये आश्वासन दिया है। और जो सरकार का प्रावधान नियम है उसके अनुसार सब कार्य किया जाएगा, इसमें कोई ये नहीं है। जो भी प्रभावित हुए हैं, जो भी मरवा पंचायत के जितने भी हैं, कोई वंचित नहीं रहेंगे।
बहरहाल एस डी एम ने बाढ़ पीड़ितों से वार्ता कर आश्वासन दिया और इसके बाद लोगों का गुस्सा और हंगामा शांत हुआ। supaul से रामचंद्र मेहता की रिपोर्ट, bihar tak।